शिक्षार्थियों नमस्कार। आज हम लोग शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 क्या है, जिसे कि राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 कहा जाता है, या rights of children to free and compulsory education act 2009 कहा जाता है, वह क्या है और उसके महत्वपूर्ण संप्रत्यय क्या हैं, इसके बारे में जानने एवं समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम यह समझते हैं कि मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या है और इससे आप या हम क्या समझते हैं। तो मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा से तात्पर्य है छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के बालक और बालिकाओं से बिना कोई शुल्क लिए तथा बिना किसी भेदभाव के शिक्षा की व्यवस्था करना। भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री एवं नोबेल पुरस्कार प्राप्त श्री अमर्त्य सेन का कथन है कि शिक्षा भारत का आधार है। शिक्षा किसी भी व्यक्ति, समुदाय, समाज एवं राष्ट्र के प्रगतिशील एवं समग्र विकास और सशक्तिकरण के लिए आधारभूत मानवों को प्रदान किए जाने वाले मौलिक अधिकार हैं। शिक्षा के लिए यूनेस्को की सबके लिए शिक्षा की वैश्विक नियंत्रण रिपोर्ट 2010, जिसे कि education for all global monitoring report 2010 भी कहा जाता है, के मुताबिक लगभग 135 से अधिक देशों ने अपने संविधान में शिक्षा को अनिवार्य कर दिया है तथा मुफ्त एवं भेदभाव रहित शिक्षा सबको देने का प्रावधान किया है। भारत ने 1950 में 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए मुफ्त तथा अनिवार्य शिक्षा देने के लिए संविधान में प्रतिबद्धता का प्रावधान किया है, जिसके लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा को संविधान के अनुच्छेद 45 के तहत राज्यों के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल भी किया गया है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किस संशोधन के अनुसार एवं कब लागू हुआ, अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे। पूर्व में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 में संपूर्ण भारत के किसी भी राज्य में, किसी भी शहर अथवा किसी भी गांव में रहने वाले 6 वर्ष से लेकर 14 वर्ष तक के बालक एवं बालिकाओं के लिए मुफ्त में एवं अनिवार्य रूप से शिक्षा दिए जाने का प्रावधान किया गया था। 12 दिसंबर 2002 को भारतीय संविधान में छियासीवां संशोधन किया गया और इस संशोधन के तहत संविधान के भाग चार, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित है, में वर्णित अनुच्छेद 45 में संशोधन करके संविधान के भाग तीन में वर्णित मौलिक अधिकारों के अंतर्गत एक नए अनुच्छेद 21 क अर्थात 21 ए को जोड़कर शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया है। बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिनियम 2009 जम्मू कश्मीर को छोड़कर 1 अप्रैल 2010 को संपूर्ण भारतवर्ष में समान रूप से लागू किया गया है।
इस अधिनियम के तहत केंद्र तथा राज्यों के लिए कानूनी बाध्यता है कि 6 से 14 वर्ष तक के बालकों को शिक्षा मुफ्त एवं अनिवार्य रूप से आसानी से उपलब्ध हो सके। इस हेतु इस दस्तावेज में विभिन्न तरीके के प्रावधान भी किए गए हैं। अब शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में इस हेतु कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रावधान हैं, इसको जानने एवं समझने की कोशिश करेंगे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के प्रमुख प्रावधानों में जो पहला प्रावधान है वह यह है कि 6 से 14 वर्ष तक के प्रत्येक बालक के लिए समीपस्थ विद्यालय में मुफ्त आधारभूत शिक्षा अनिवार्य है। अर्थात जो भी 6 से 14 वर्ष तक का विद्यार्थी या बालक या बालिका है, उसके लिए जो सबसे उसके लिए नज़दीक का विद्यालय है उसमें वो प्रवेश ले सके और उस प्रवेश हेतु उसे कोई भी शुल्क ना प्रदान करना पड़े, शुल्क ना अदा करना पड़े। यह जो है पहला प्रावधान है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का। दूसरा महत्वपूर्ण प्रावधान है कि मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा के तहत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों से तथा भिन्न प्रकार से योग्य, जिसे कि हम लोग अंग्रेजी में डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रन कहते हैं, 18 वर्ष तक के उन बच्चों के लिए किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा और न ही उन्हें शुल्क अथवा किसी अन्य व्ययों या खर्चों की वजह से आधारभूत शिक्षा लेने से रोका जाएगा। कहने का तात्पर्य यह है कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों से किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा और किसी भी तरीके के हिंड्रेंस को, किसी भी तरीके के बाधा को उसके शिक्षा प्राप्त करने के रास्ते में आने नहीं दिया जाएगा और यदि कोई बाधा आती है तो उसका प्रॉपर, उसका ठीक तरीके से समाधान किया जाएगा। तीसरा जो महत्वपूर्ण प्रावधान है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में, वह यह है कि यदि छः वर्ष से अधिक आयु का कोई भी बालक किन्हीं कारणों से विद्यालय नहीं जा पाता है तो उसे शिक्षा के लिए उसकी उम्र के अनुसार उचित कक्षा में प्रवेश दिलवाया जाएगा। अर्थात जो ड्रॉप आउट्स बच्चे हैं वो उनके एजुकेशनल लेवल को एस्टिमेट किया जाएगा, एसेस किया जाएगा और एसेस करने के बाद जिस भी कक्षा के अनुरूप उसकी शैक्षिक योग्यता होगी वो उस कक्षा में उसको प्रवेश दिया जाएगा। मतलब कोई भी बच्चा जो है, जो कि लेफ्ट बिहाइंड हो गया है, उसको पीछे नहीं रहने दिया जाएगा, उसको उसी स्तर के कक्षा में प्रवेश देकर उसकी पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था की जाएगी। चौथा प्रावधान जो है वह यह है कि इस मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के प्रावधानों को क्रियान्वित करने के लिए संबंधित सरकार तथा स्थानीय प्रशासन को यदि आवश्यकता महसूस हुई तो नया विद्यालय भी खोलने हेतु निर्देशित किया जाएगा। अधिनियम के तहत यदि किसी क्षेत्र में कोई विद्यालय नहीं है तो यह नहीं है कि उस क्षेत्र के बच्चे जो है वो पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे। यदि कोई विद्यालय नहीं है तो वहाँ पर तीन वर्ष की तय अवधि में नया विद्यालय का निर्माण आवश्यक रूप से करवाया जाएगा, जिससे कि वो क्षेत्र एजुकेशनली बैकवर्ड न रहे और वहाँ के बच्चे, उस क्षेत्र विशेष के बच्चे अपने ही क्षेत्र में, अपने ही सराउंडिंग में शिक्षा अर्जित कर सकें। पांचवा महत्वपूर्ण प्रावधान यह है कि इस मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के प्रावधानों को अमल में लाने की जिम्मेदारी जो है वो केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों की है। कहने का मतलब यह है कि केंद्र और राज्य सरकार दोनों ही इस कानून की पालना के लिए बाध्य हैं और केवल कानून की पालना के लिए ही नहीं, इसमें जो धन खर्च भी आएगा उसकी भी दोनों की समवर्ती जिम्मेदारी होगी। अर्थात जहाँ आवश्यकता राज्य सरकार की है वहाँ राज्य सरकार धन खर्च करेगा और जहाँ आवश्यकता केंद्र सरकार की है वहाँ केंद्र सरकार धन खर्च करेगा। अर्थात धन का जो खर्च है वह शिक्षा के रास्ते में बाधा न आए, इसलिए केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को इसमें धन खर्च करने की जिम्मेदारी होगी और दोनों समान रूप से धन खर्च करने के लिए बाध्य होंगे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 से क्या लाभ है और यह लाभ किसे मिल रहा है या किसे मिलना चाहिए, अब हम लोग इस बिंदु पर कुछ बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले यह समझ लेना होगा हमें कि यह अधिनियम जो है वो माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक शिक्षा तथा इस स्तर के बच्चों तक के शिक्षा को पहुंचाने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है। इस अधिनियम का सर्वाधिक लाभ जो है वो श्रमिकों के बच्चे, बाल मजदूर जो कि अपने लालन पालन के लिए जिन्हें मजदूरी करना पड़ता है, ऐसे बच्चे जो हैं और प्रवासी बच्चे किसी कैलामिटीज़ की वजह से, किसी समस्या की वजह से कई बार एक परिवार जो है एक जगह से दूसरी जगह उसको भागना पड़ता है, जाना पड़ता है, तो ऐसे में उनके बच्चों के पढ़ने लिखने की कोई व्यवस्था नहीं हो पाती है। तो ऐसे प्रवासी बच्चे, बच्चों के लिए भी यह शिक्षा का अधिकार अधिनियम समान रूप से उपयोगी है। इसके अलावा विशेष आवश्यकता वाले बच्चे जो कि डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रन होते हैं, जो हियरिंग इम्पेयर्ड चिल्ड्रन हैं, जो विजुअली इम्पेयर्ड चिल्ड्रन हैं, जो मेंटली रिटार्टेड चिल्ड्रन हैं, उनके या जो लर्निंग डिसेबल्ड चिल्ड्रंस हैं, उन बच्चों के लिए भी समान रूप से उन्हें कि सामाजिक और सांस्कृतिक, आर्थिक और भौगोलिक, भाषाई अथवा लिंग के कारकों की वजह से ऐसे बच्चे जो शिक्षा से वंचित रह गए हैं, उन बच्चों को मुख्य धारा में लाने का काम शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 करता है। तो ऐसे बच्चे जो कि बाल मजदूर हैं, जो श्रमिकों के बच्चे हैं, जो प्रवासी बच्चे हैं, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, या ऐसे बच्चे जो सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, भौगोलिक, भाषाई अथवा लिंग के कारकों की वजह से शिक्षा से वंचित रह जाते हैं, उन बच्चों को पढ़ने लिखने का समान अवसर उपलब्ध करवाता है। इस अधिनियम के कार्यान्वयन के साथ यह उम्मीद भी जगी है कि इससे विद्यालय छोड़ने वाले जो बीच में ही अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ देते हैं अपने पारिवारिक और तमाम कारणों से, ऐसे बच्चों को भी तथा विद्यालय न जाने वाले बच्चों को भी अच्छी गुणवत्ता की शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षकों के माध्यम से दी जा सकेगी। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम का लाभ जो है समाज के उन तबकों के बच्चों तक सीधे पहुंचता है जो कि किसी न किसी प्रकार से शिक्षा की दौड़ में पीछे छूट गए हैं, जो किसी न किसी प्रकार से उनको बहुत क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल पाया है। ऐसे बच्चे क्वालिटी एजुकेशन, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त कर सकें, इसलिए शिक्षा का अधिकार नियम 2009 को क्रियान्वित किया गया था और उम्मीद है कि इसका लाभ भी उन बच्चों तक ठीक तरीके से पहुंच रहा होगा। अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 हेतु किए गए छियासीवां संविधान संशोधन के प्रमुख प्रावधान क्या क्या हैं। तो इसमें जो प्रमुख प्रावधान है वो वो पहला प्रावधान तो यह है कि 6 से 14 वर्ष आयु समूह के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी, irrespective of caste, creed, religion. जो किसी भी प्रकार के धर्म, जाति, पंथ के भावना से ऊपर उठकर जो भी छः साल साल से चौदह साल के बच्चे होंगे उनको शिक्षा प्रदान करवाने की जिम्मेदारी होगी। दूसरा, मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा की जिम्मेदारी केंद्र और राज्य सरकार दोनों पर होगी। केंद्र सरकार भी उत्तरदायी होंगे कि बच्चों को शिक्षा क्यों नहीं मिल रही है और राज्य सरकार भी उसी प्रकार से उत्तरदायी होंगे कि बच्चों को शिक्षा मिलनी चाहिए। तीसरा जो है, निजी विद्यालयों में 6 से 14 वर्ष की आयु तक के बीपीएल अर्थात बिलो पॉवर्टी लाइन, जो गरीबी रेखा से नीचे की श्रेणी में आने वाले बालकों बालक हैं, उनके लिए 25 प्रतिशत स्थान रिक्त रखे जाएं। यह एक महत्वपूर्ण निर्देश है कि जो ऐसे स्कूल जो कि प्राइवेट स्कूल्स है, वहाँ भी गरीबी रेखा से नीचे के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा क्वालिटी एजुकेशन मिले, इसके लिए 25 प्रतिशत का स्थान रिक्त रखे जाने की बात यह अधिनियम कहता है। और यह भी कहता है कि शर्त का उल्लंघन करने वाले विद्यालयों की मान्यता रद्द भी की जा सकती है। चौथा जो महत्वपूर्ण प्रयास है वह यह है कि प्रवेश के दौरान निजी विद्यालय समितियों द्वारा निर्धारित सुविधा शुल्क, जिसे कि आजकल हम लोग कैपिटेशन फीस भी कहते हैं, और बालकों के प्रवेश पूर्व जांच, अर्थात जो आजकल एंट्रेंस टेस्ट या स्क्रीनिंग जिसे कहते हैं, एवं उनके माता-पिता के लिए निर्धारित प्रवेश साक्षात्कार, आजकल प्राइवेट स्कूल्स में कैपिटेशन फ़ी, बच्चों का स्क्रीनिंग और बच्चों के माता पिता का भी इंटरव्यू लेने का, एडमिशन इंटरव्यू की शर्तें लागू कर दी गई हैं, जिसे कि बंद करने की बात यह अधिनियम कहता है और कहता है कि यदि कोई कैपिटेशन फ़ी या बालकों के स्क्रीनिंग, बच्चों की स्क्रीनिंग, कोई एंट्रेंस टेस्ट वगैरह लेता है या उनके माँ-बाप का किसी प्रकार से एडमिशन इंटरव्यू लेता है तो उसे बंद किया जाए और इन शर्तों का उल्लंघन करने वाले विद्यालयों पर पच्चीस हज़ार जुर्माना लगाया जाए तथा गलती दोहराने पर पचास हज़ार का जुर्माना लगाया जाए एवं बार-बार शर्तों का उल्लंघन करने पर विद्यालय की मान्यता निरस्त कर दी जाए। ऐसी बात जो है इस अधिनियम में छियासीवां संशोधन में यह बात कही गई है। अगला जो प्रावधान है वह है कि मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का जिम्मा राज्य सरकारों को दिया जाए तथा विद्यालयी पाठ्यक्रम देश के संविधान के दिशा निर्देशों के अनुरूप और सामाजिक नेतृत्व एवं जिम्मेदारी पर केंद्रित हो। इसके अलावा छठा जो है वह यह है कि विभिन्न प्रकार से योग्य डिफरेंटली एबल्ड जो बच्चे हैं उन बालकों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा हेतु आयु 18 वर्ष तक कर दी गई है। और सातवां प्रावधान महत्वपूर्ण प्रावधान है वह यह है कि शिक्षकों के, अम, को, को, शिक्षकों के जो सशुल्क शिक्षण जिसे ट्यूशन कहा जाता है उस पर भी प्रतिबंध लगाया जाए, जिससे कि वो जो है अपने विद्यालय के बच्चों पर ही पूरा का पूरा ध्यान दे सकें। धन्यवाद।